हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल Dev prit पर। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग रैंक ऑफ correlation निकालने के लिए सीखेंगे, ठीक है। तो देखो इसका भी दो तीन फॉर्मेट होता है, दो तीन टाइप्स का होता है। जैसे कि आपको यहाँ पे जब आपको रैंक दिया हुआ दे दे, डायरेक्ट यहाँ पे रैंक दिया हुआ रैंक इन मैथ, यदि आपको मार्क इन मैथ दिया हुआ रहेगा तो सबसे पहले आपको उसका रैंक निकालना पड़ेगा, उसके बाद आप रैंक ऑफ correlation निकाल सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हो डायरेक्ट दिया हुआ है रैंक इन मैथ, हमको रैंक दिया हुआ है, ठीक है। रैंक हमको मैथ का भी दिया हुआ है, हमको फिजिक्स का भी दिया हुआ है। तो इसका हम लोग रैंक ऑफ correlation कैसे निकालते हैं इसके बारे में आज के इस वीडियो में जानेंगे, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग यदि कोई मार्क दिया हुआ रहे तो उसका रैंक निकाल करके correlation कैसे निकालते हैं उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो चलिए सबसे पहले हम लोग क्या निकालते हैं दोस्तों, इसका जो हमारा एन की संख्या जो है कितना है यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हेंस, हेंस कि जो हमारा एन की संख्या मतलब टोटल नंबर ऑफ पर्सन कितना है, तो यहाँ पे देख सकते हो टेन है, one two three four five six seven eight nine ten, ten है, ठीक। तो अब देखना आपको क्या करना है दोस्तों, सिंपली आपको एक कॉलम बनाना है जिसमें से आपको पर्सन का नाम इस तरह से आपको लिख देना है, rank in math, rank in physics, उस तरह से लिख देना है, आर वन आर टू। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैं एक कॉलम बना के रखा हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो क्या लिखा हूँ दोस्तों, पर्सन लिख दिया हूँ आर वन आर टू। उसके बाद आपको क्या निकालना पड़ता है, डी निकालना पड़ता है, जिसको हम लोग R one minus R two के जान, नाम से जानते हैं, ठीक है। D equal to R one minus R two होता है। उसके बाद क्या करेंगे, डी का स्क्वायर कर देंगे, ठीक। तो चलिए आर वन कौन है, देख, देखो यहाँ पे आर वन जो है हमारा ये नाइन से लेकर के थ्री तक, nine ten six five seven ये है। और हमारा rank in physics R two कितना है, one two three four five six seven eight nine ten, ठीक है। तो चलिए मैं इसको लिख लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ उसको। सबसे पहले लिखूंगा मैं क्या, आर वन कितना दिया हुआ है, nine ten six five seven two four eight one three, ठीक है। उसके बाद रैंक इन फिजिक्स में हमको क्या दिया हुआ है, रैंक इन फिजिक्स में दिया हुआ है R two, one two three four five six seven eight nine ten, कुछ इस तरह का दिया हुआ है, ठीक है ना दोस्तों। अब क्या निकालेंगे हम लोग, डी निकालेंगे, मतलब R one minus R two निकालेंगे। तो क्या निकालेंगे, नाइन में से वन जाएगा कितना हो जाएगा हमारे पास, एट हो जाएगा। दस में से दो जाएगा आठ हो जाएगा, छः में से तीन जाएगा तीन, पाँच में से चार जाएगा एक, ठीक है, सात में से पाँच जाएगा दो, दो में से चार जाएगा माइनस चार हो जाएगा, चार में से सात जाएगा माइनस तीन हो जाएगा, आठ में से आठ जाएगा जीरो, और नौ में से एक जाएगा माइनस आठ, और तीन में से दस जाएगा कितना जाएगा आपके पास, माइनस सात हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब क्या करना है हम लोगों को, सिंपली इसका स्क्वायर निकालना है। तो स्क्वायर कैसे निकालेंगे, डी का स्क्वायर करेंगे। डी का मतलब कि डी आठ गुना आठ कितना हो जाएगा, चौंसठ। यहाँ भी क्या हो जाएगा, डी का स्क्वायर चौंसठ, तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा नौ, एक का स्क्वायर एक, दो का स्क्वायर चार, चार का स्क्वायर सोलह, तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा नौ, जीरो का square zero and minus eight का स्क्वायर चौंसठ, ठीक है, उसके बाद सात का स्क्वायर क्या हो जाएगा दोस्तों आपके पास उनचास हो जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, अब क्या निकालना है आपको, समेशन ऑफ डी स्क्वायर। तो समेशन ऑफ डी स्क्वायर कैसे निकालेंगे, तो समेशन ऑफ डी स्क्वायर भैया तो हम लोग कैसे निकालते हैं, समेशन है, इसको क्या करेंगे डी स्क्वायर हम लोग निकाल लेंगे, मतलब इन सभी को आपको क्या करना करना है, जोड़ लेना है, यहाँ से यहाँ तक का सभी को आपको क्या करना है, जोड़ना है। तो जब इसको जोड़ोगे तो आपका मान निकलेगा दो सौ अस्सी, ठीक है। तो अब हम लोग क्या है, रैंक ऑफ correlation निकालने के लिए अब यहाँ पे हम लोग क्या है, तैयार हैं दोस्तों, ठीक। तो चलिए यहाँ पे मैं एक फॉर्मूला लिख देता हूँ, यहीं पे मैं सॉल्व करने का कोशिश करता हूँ। तो rank of correlation equal to क्या होता है दोस्तों, वन माइनस, ठीक है, six summation of D two square upon N into N square minus one होता है, ठीक। तो देखो अब क्या करेंगे, वन है तो वन रहने देंगे, इंटू सिक्स है तो six, summation of D two square जो अभी निकाले हो दो सौ अस्सी, उसको हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे दो सौ अस्सी डिवाइड बाई एन का वैल्यू हम लोग टेन है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो एन का वैल्यू टेन इंटू हो जाएगा क्या, टेन का स्क्वायर मतलब एक सौ, एक सौ में से एक घटाएंगे कितना हो जाएगा निन्यानवे, ठीक। तो देखो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका मान यहाँ से निकल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से जो आपका जो मान निकलेगा वो कितना निकलेगा, minus zero point six nine seven, ये आपका मान निकल जाएगा। दोस्तों यदि यह वीडियो आपको बेहतरीन लगा होगा, यदि अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe तो करना ही करना है। और यहाँ पे एक क्यू आर कोड दिख रहा है, यदि आप डोनेट कर सकते हैं, मुझे एल ई डी जो बड़ा वाला ये होता है जिसमें पढ़ाना होता है वो लेना चाहता हूँ, यदि आप डोनेट कर सकते हैं तो इस पर आप डोनेट कर सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।